Hello guys this is Raj and you are watching Gsearch तो आज मैं जो एयरपोर्ट से वीडियो बना रहा हूँ, आप लोग मेरे साथ थोड़ा सा रुकेंगे तो आप लोगों को पता चलेगा कितना छोटा एयरपोर्ट है ये और मैं कहाँ जा रहा हूँ, ठीक है। आज का ये ब्लॉग होने वाला है, मैं Mexico से एक एक usa का एक पोर्ट में जाऊँगा जहाँ, जिसका नाम है houston. तो ये जो एयर travel होगा अभी तो ये एयर travel का मैं एक छोटा सा ब्लॉग बनाऊँगा, आप लोग से शेयर करूँगा, ठीक है। ये फ़्लाइट के अंदर से जो दिखाई दे रहा है वो मैं आप लोग से शेयर करूँगा। तो ये जो इन्वायरमेंटल एक व्यूज़ है ये आपको मिलेगा और नेचुरल जो ब्यूटी है वो आपको पता चलेगा Mexico का नेचुरल ब्यूटी कैसा है। और देखिए एक हेलीकॉप्टर भी खड़ा है उधर, अब मैं जूम करके आपको दिखाया, ठीक है। तो Mexico का मेन सिटी पे अभी हम लोग नहीं हूँ, अभी जहाँ पे हूँ इस जगह का नाम है कोजुमेल। ये कोजुमेल है Mexico का एक आइलैंड। ये आइलैंड के बीच में ज़्यादातर आदमी आता नहीं है, तो इसलिए ये जो एयरपोर्ट है एकदम छोटा सा एयरपोर्ट है। आपको दिखाई दे रहा है तीन चार फ्लाइट इधर खड़ा है और जितना भी अभी फ्लाइट आपको दिखाई देगा वाइट कलर का छोटा छोटा, ये पर्सनल फ्लाइट है, बोले तो चार्टर्ड फ्लाइट। वो देखो सामने खड़ा है सब छोटा छोटा, बोले तो फोर सीटर एट सीटर ऐसा छोटा छोटा फ्लाइट इधर खड़ा है। तो अभी हम कोजोमेल से जाऊंगा houston. houston है अमेरिका का texas में एक एयरपोर्ट, उस पोर्ट में मैं जाऊंगा और उधर जाने का बाद मेरा दो दिन texas में रहना पड़ेगा और texas में रहने का बाद आ, मैं दूसरा एक जगह में जाऊंगा फ्लोरिडा। तो texas में मैं जाके कहाँ रुकूँगा वो मैं बाद में एक वीडियो में आप लोगों को दिखाऊंगा, ठीक है। नॉर्मली हम लोग हॉलीडे इन में रहता हूँ, मेरा जो कंपनी है उसका पार्टनरशिप है हॉलीडे इन। तो हॉलीडे इन में मेरा रूम है, उसमें मैं जाके अभी दो दिन के लिए रुकूँगा। और आप लोग से अभी मैं जो शेयर करूँगा, ये फ़्लाइट टेक ऑफ करने से लेकर लैंडिंग करने तक, जो अमेरिका में जाके लैंडिंग करेगा तब तक जो जो मैं दिखूँगा वो सब आप लोग से शेयर करूँगा, ठीक है। अभी जितना भी रास्ता होगा जाने का जो एयर travel का, ये पूरा रास्ता है ओशियन के ऊपर से। अभी ये मैक्सी गल्फ ऑफ Mexico का ऊपर से जाएगा। गल्फ ऑफ Mexico है इधर का एक महासागर बोला जाता है, उसका ऊपर से जाएगा अभी। और हम लोगों का जो सफ़र होगा दो घंटा थर्टी मिनट्स का, ठीक है। तो चलिए देखते रहिए वीडियो, तो आप लोगों को पता चल जाएगा ऊपर से कैसा होता है। हम लोगों का indian जो एयर travel होता है वो थोड़ा सा अलग होता है और जो अमेरिका का एयर travel है ये थोड़ा सा अलग है, क्योंकि इधर का जो इन्वायरमेंटल स्टेटस है ये बहुत ज़्यादा क्लीन है, पॉल्यूशन नहीं है, तो इसलिए आपको देखने को बहुत अच्छा मिलेगा, जो इंडिया में ऐसा नहीं मिलता है। इंडिया में आपको फॉग मिलेगा, क्लाउड मिलेगा और कुछ नहीं मिलेगा। बट अभी आपको मैं दिखाऊंगा थर्टी थ्री थाउजेंड फीट ऊपर से हम नीचे का जो समुंदर में जहाज़ चल रहा है वो भी आप देख सकता है। ये पूरा फ्लाइट होगा, जहाज़ समुंदर का ऊपर से जाएगा अभी, तो आप लोगों को पूरा पता चल जाएगा। फर्स्ट हम लोग थोड़ा सा जाऊंगा गल्फ ऑफ Mexico का ऊपर। उसके बाद हम लोग थोड़ा सा जाऊंगा कैरिबियन ओशियन के ऊपर, ठीक है। तो दो ओशियन हम लोग कवर करके जाना पड़ेगा अमेरिका। और texas का बोले तो जहाँ पे ओशियन ख़त्म हुआ है, एकदम वो लास्ट वाला जो सिटी है वो है texas. texas का जो टाइमिंग है और mexico का जो टाइमिंग है एकदम सिमिलर है। अगर आप अमेरिका का न्यूयॉर्क सिटी और दूसरा कोई कैलिफोर्निया सिटी और दूसरा कुछ भी सिटी में आप जाओ, जो आपको टाइम मिलेगा texas और mexico में आपको एक घंटा लेट मिलेगा। बोले तो अगर मान लीजिए अमेरिका में सात बजा है सुबह का, तो mexico में छः बजेगा, ऐसा है। तो सेम Mexico एंड texas का टाइम सेम है, बट texas जो है ये अमेरिका के अंदर है और mexico एक अलग कंट्री है, ठीक है। तो मेरा लास्ट ड्यूटी था mexico में। नॉर्मली हम लोग क्या करता हूँ, हम लोग मेरा जो शिप है ये ज़्यादा से ज़्यादा mexico में जाता है, तो इसलिए मैं हफ्ता में दो बार mexico में जाता हूँ, ठीक है। तो आज मेरा लास्ट था, साइन अप था उधर से, तो साइन अप करने का बाद शिप में मेरा कोई काम नहीं है, तो इसलिए क्या करता है कंपनी, हम लोग को फ़्लाइट से भेज दिया जाता है usa, क्योंकि usa में हम लोगों का पोर्ट है, होम पोर्ट। उसमें हम लोग पोर्ट के पास जो होटल रहता है हम लोग का पार्टनर होटल, हॉलीडे इन हो गया, हिल्टन हो गया, इस होटल में हम लोग दो चार दिन के लिए रुकता हूँ। फिर रेस्ट लेने का बाद फिर हम लोग दूसरा शिप में ज्वाइन कर लेता हूँ। और दूसरा एक वीडियो में बनाऊंगा, आप लोगों को मैं दिखाऊंगा हम लोगों का जो डॉक्यूमेंटेशन है वो कैसे होता है, ठीक है। क्योंकि ये जो डॉक्यूमेंटेशन का सिस्टम है, हम लोग देखिए सुबह एक कंट्री में होता हूँ तो रात में दूसरा कंट्री में, तो इसके लिए जो visa प्रोसेसिंग है कैसे हम लोग बनाता हूँ, ठीक है, ये मैं बताऊँगा दूसरा एक वीडियो में। अभी जो व्यू आप लोग देख रहे हैं ये mexico का ऊपर का वीडियो। थोड़ा देर बाद हम लोग ओशियन के ऊपर चले जाऊँगा, ठीक है। देखिए अभी ओशियन के ऊपर चला आया हूँ और एकदम ऊपर चला गया है ये twenty five thousand, twenty eight thousand का ऊपर। देखिए कितना अच्छा लग रहा है अभी। मैं थोड़ा सा ये व्यू आप लोग से शेयर करूँगा। देखो क्लाउड कितना पीछे आ रहा है भाग भाग के। मैं थोड़ा कोशिश करता हूँ कुछ ना कुछ नया दिखाने के लिए, ठीक है। मेरा बात अच्छा नहीं हो सकता है क्योंकि मैं उतना अच्छा बात नहीं कर सकता हूँ, बट पैशन के लिए मैं वीडियो बनाता हूँ और दिखाते रहता हूँ, ठीक है। आप लोग देख सकता है, देखो क्लाउड कितना अच्छा है इधर। indian स्काई में इतना क्लियरिटी आपको नहीं मिलेगा। अगर मैं इधर से देखूंगा तो नीचे समुंदर में शिप जा रहा है, मैं इधर से देख सकता हूँ। बहुत देखिए इधर से आप लोग को कैमरा में नहीं पता चलेगा, बट हमको पता चलता है, क्योंकि शिप का पीछे जो पानी छोड़ छोड़ के जाता है वो आप लोग को ये कैमरा में नहीं दिखाई देगा है, बट मेरा आँख में वो है, मैं देखा है दो चार बार शिप नीचे से जा रहा है, मैं देख रहा था। तो ऐसा बहुत व्यू हम लोग को अच्छा। देखिए अभी हम houston के पास ही एकदम चला आया हूँ, दो घंटा कुछ रास्ता के ट्वेंटी फोर थाउज़ेंड ऊपर हम लोग उस टाइम था जब ये वीडियो लिया गया था, ठीक है। ये उस time take off sorry landing करने के लिए थोड़ा बाकी था बीस पच्चीस मिनट तब ये वीडियो में बनाया था, ठीक है। और पूरा मैं वीडियो आप लोगों को दिखाऊंगा houston लैंडिंग होने का टाइम जो जो व्यू आपको देखने को मिलेगा वो भी आप लोग को देखने को मिलेगा, कितना अच्छा है, कितना व्यू कैसे व्यू होता है houston का, ठीक है। ये अभी houston आने वाला है, बहुत दूर है अभी तक, बोले तो अभी वैसा ही पंद्रह मिनट। देखिए फ़्लाइट अभी नीचे जा रहा है थोड़ा थोड़ा आप लोगों को पता चल रहा है। ये फिर ऊपर चला आएगा थोड़ा बाद, क्योंकि थोड़ा एयर टर्बुलेंस होता है तो थोड़ा ऊपर नीचे ये लोग करते रहता है, तो आप लोगों को पूरा पता चलेगा, देखते रहिए कैसा लगेगा। जिस आदमी को देखो अभी क्लाउड का ऊपर हम लोग हूँ, फिर भी नीचे का जो रास्ता है, जो ज़मीन है, आप लोग देख सकता है, और बीच में देखिए क्लाउड है। इंडिया में ऐसा लुक्स आपको कभी नहीं मिलेगा, ठीक है। मेरा एक्सपीरियंस से मैं देखा हूँ, देखो कितना अच्छा व्यू आपको मिल रहा है। ये है houston का व्यू है। अभी houston का जो आ, आसमान है उसमें फ़्लाइट घूम रहा है, क्योंकि उधर थोड़ा सा ट्रैफिक जैम था, इसलिए वो लैंडिंग नहीं कर सकता है। तो थोड़ा टाइम ये लोग इधर उधर चक्कर लगाने का बाद फिर नीचे गया है। तो मैं थोड़ा काट काट के छोटा छोटा करके वीडियो बनाया ताकि आप लोगों को देखने में अच्छा मिले, पता चले क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। ये जो सिटी अभी देख रहे हैं ना, ये houston से पूरा अंदर सिटी के अंदर चला आया है, इसलिए देखो सादा सादा जो दिखाई दे रहा है, थोड़ा नीचे जाएगा तो और भी क्लियरिटी आपको मिलेगा। और हम था आज यूनाइटेड फ़्लाइट में, और मेरा नसीब इतना अच्छा था, आज मेरे को सीट मिल गया था थ्री थर्टी वन एफ। एक बात आप लोग से मैं शेयर करना चाहता हूँ, कभी अब अगर छोटा फ़्लाइट में आप लोग बैठेगा, छोटा फ़्लाइट बोले तो आ, आ, या टैक्सी जिसको बोला जाता है, बोले तो एक सौ साठ दो सौ सीट का जो फ़्लाइट होता है, उसमें अगर ए सीरीज़ और एफ सीरीज़ आपको मिले, ए सीरीज़ बोले तो मान लीजिए फोर्टीन ए, तो ये होगा विंडो साइड, ठीक है। और मान लीजिए आपको मिला फोर्टीन एफ, तो ये भी होगा आपका विंडो साइड, बोले तो तीन तीन करके सीट रहता है। तो बड़ा एयरबस बोइंग जो होता है उसका तीन रो रहता है, उसका ऐसा नहीं मिलेगा, उसमें आपको एक मिलेगा फोर्टीन ए में विंडो साइड मिलेगा, और मान लीजिए फोर्टीन आई में मिलेगा और जी में मिलेगा विंडो साइड। तो ये थोड़ा सा हिसाब आप लोगों को अगर पहले से चेकिंग करना है तो दिमाग में रखिएगा। तो आज मेरा चेकिंग में पहले घर में बैठ के मैं कर लिया था, तो इसलिए मैं थर्टीन ए एफ अवेलेबल था, मैं ले लिया उस सीट को। तो अभी पूरा एकदम विंडो साइड मिल गया मेरा, और आप लोग को मैं दिखाने के लिए थोड़ा कोशिश किया हूँ कैसा हो रहा होता है इधर का नज़रिया। तो चलिए, कितना ऑर्गेनाइज है सिटी देखो, ये छोटा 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 जो देख रहे हैं ना, ये सब बांग्लो है। और जितना भी ये अभी देख रहे हैं फॉरेस्ट है, ये फॉरेस्ट है लेक्सस के अंदर है, सॉरी texas के अंदर है। texas का फॉरेस्ट बहुत ज़्यादा है, अमेरिका का जितना भी सिटी है सबसे ज़्यादा फॉरेस्ट आपको texas में मिलेगा।
इधर एक छोटा सा स्टेडियम भी आप लोगों को दिखाई दे रहा है, क्योंकि अभी हम लोग लैंड करने वाला हूँ, इसलिए थोड़ा सा ऊपर से ये वीडियो में बनाया। ज़्यादा से ज़्यादा आठ से नौ हज़ार फीट ऊपर होगा फ़्लाइट। कोशिश किया हूँ कुछ दिखाने के लिए, आपको अगर अच्छा लगे कमेंट पे ज़रूर बताना। और visa रिलेटेड में बात, सॉरी visa नहीं, हम लोग का जो डॉक्यूमेंट्स होता है, कैसे होता है, क्या होता है, हम लोग दूसरा दूसरा कंट्री कैसे चले जाता हूँ एक एक दिन के अंदर दूसरा कंट्री, और कैसे इसका प्रोसेसिंग होता है, visa स्टैंपिंग कहाँ होता है, visa स्टैंपिंग होने का जो टाइमिंग है वो कैसे हम लोगों को मिलता है, वो मैं डिटेल्स में एक दूसरा एक वीडियो में बताऊँगा, ठीक है। अभी भी दो तीन दिन मेरा हाथ में टाइम है, तो इस बीच में मैं बनाऊँगा और आप लोग से शेयर करूँगा, ठीक है। और चलिए वीडियो देखते रहिए और Gsearch को आगे बढ़ाइए, ठीक है। और बहुत सारा वीडियो मैं बनाने के लिए कोशिश करूँगा, आप लोग के साथ शेयर करूँगा, क्योंकि अभी मेरा रूट चेंज होने वाला है। पहले मैं अमेरिका से Mexico जाता था, अभी अमेरिका के शायद दूसरा कोई कंट्री होगा मेरा शिप का, तो अभी पता नहीं है, जब तक मैं 19 को ज्वाइन ना करूँगा तो पता नहीं चलेगा, ठीक है। तो Gsearch में देखते रहिए, Gsearch को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, ठीक है। Thanks for watching Gsearch. और मेरा लैंडिंग भी हो गया फ़्लाइट अभी, ये houston में चला है फ़्लाइट, दो घंटा थर्टी मिनट्स का एक सफ़र था, छोटा सा सफ़र। देखिए houston एयरपोर्ट देखने में कैसा है। चलिए बाय, thank you.